Hello friends, welcome to my channel. आज हम फोर Tucks Blouse की कटिंग करेंगे। ब्लाउज का साइज़ है हमारा छत्तीस। तो ये देखिए, ये हमारा एक मीटर अस्तर है और ये हमारा ब्लाउज का कपड़ा है। तो पहले हम अस्तर पे कटिंग करेंगे। तो अस्तर को देखिए इस तरीके से हम बिछा लेंगे। तो पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ब्लाउज की लंबाई लेंगे। ब्लाउज की लंबाई साढ़े तेरह है, उसमें एक इंच मिलाएंगे, साढ़े चौदह इंच पे निशान लगा लेंगे। शोल्डर हम लेंगे साढ़े सात। मैं इसे बोट बोट नेक के हिसाब से कटिंग कर रही हूँ। और इसका आर्मोल लेंगे साढ़े छः इंच। अब देखिए चेस्ट हमारा छत्तीस, उसका चौथा भाग होता है नौ इंच। कमर हमारी है बत्तीस का चौथा भाग होता है आठ और एक इंच हम टक्स का लेंगे और इन दोनों निशान को इस तरीके से स्केल से मिला लेंगे। अब देखिए मार्जिन लेंगे। मार्जिन हमारा है दो इंच, आप चाहे तो डेढ़ इंच भी ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ से डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे और आर्मोल का शेप देंगे इस तरीके से। ये हमारा बैक पार्ट बन गया है। इसकी अभी हम कटिंग कर लेते हैं। अगर आपको ब्लाउज से माप लेना सीखना है तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वो वीडियो देखकर आप ब्लाउज से माप लेना सीख सकते हैं। ये देखिए बैक पार्ट कट गया है। अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से रखेंगे कपड़े को और उकाई के लिए आधा इंच का मार्जिन लेंगे। अब देखिए जो हमारा बैक पार्ट है उसे इसके ऊपर इस तरीके से रख लेंगे, आधा इंच के मार्जिन को छोड़कर, और सेम ड्रॉ कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हम सेम ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए, अब देखिए आधा इंच हम आर्मोल को डाउन करेंगे फ्रंट में। अब एक इंच हम नीचे से मार्जिन करेंगे क्योंकि हम बेल्ट वाली फोर Tucks Blouse की कटिंग कर रहे हैं इसीलिए तो एक इंच हम नीचे से एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। गले की चौड़ाई मैंने साढ़े तीन रखी है और गले की लंबाई आगे की मैंने तीन इंच रखी है। इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे, उसमें राउंड शेप दे देंगे। अब देखिए बेल्ट का निशान लगाएंगे साढ़े बारह इंच पे और उसको सीधा स्केल से इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। अब पौना इंच का मार्जिन लेकर हम बेल्ट का शेप देंगे। ये देखिए अब हम टक्स का निशान लगाएंगे, यहाँ से चार इंच पे लगाएंगे और इसकी लंबाई हम ढाई इंच रखेंगे। यहाँ से दो इंच पे निशान लगाएंगे, इसकी लंबाई हम तीन इंच रखेंगे। एक सर्कल तैयार कर लेंगे और उसको इसमें इस तरीके से मिला लेंगे। अब देखिए नीचे का जो टक्स है हमें वो आधा इंच का मार्जिन लेकर लेना है। बाकी सारे टक्स हमें सवा इंच का मार्जिन लेके लेना है, यानी जीरो पॉइंट पच्चीस। ये देखिए हमारा फ्रंट पार्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है।
ये देखिए इस तरीके से। अब बेल्ट को हम बाद में कटिंग करेंगे। तो हमारे फ्रंट पार्ट तैयार है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करते हैं। ये हमारा बचा हुआ कपड़ा है, उसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। स्लीव्स की चौड़ाई हमने ली है नौ इंच और स्लीव्स की लंबाई हमने ली है ग्यारह इंच। आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, छोटी बड़ी। इस तरीके से ग्यारह इंच पे निशान लगा लेंगे और स्केल से सीधी लकीर कर लेंगे। अब देखिए यहाँ खुले साइड से हमें तीन इंच पे निशान लगाना है और स्लीव्स का शेप देना है। अब देखिए बाजू की आपकी जो भी फिटिंग है उसमें दो इंच मार्जिन प्लस करके निशान लगा लेंगे और उसको स्केल से इस तरीके से मिला देंगे। ये हमारी स्लीव्स की ड्राइंग हो चुकी है, इसे कट कर लेते हैं। अब देखिए बीच सेंटर में छोटा कट कर लेंगे और यहाँ पर हम इस कपड़े को सिल के जॉइंट कर लेंगे। सारे पार्ट्स कट किए, सारे पार्ट्स को हम ब्लाउज के कपड़े पे कट कर लेंगे और सिलाई करके अटैच कर लेंगे। ये देखिए मैंने सिलाई करके अटैच कर लिया है। अब इस पार्ट के ऊपर इसे इस तरीके से रखेंगे और देखिए बेल्ट को कट कर लेंगे। अब देखिए जो हमने निशान लगाया तो निशानों को हम डार्क कर लेंगे। अब दूसरे पार्ट को इसके ऊपर रखकर हल्के हल्के हाथों से दबाएंगे जिससे उसके निशान दूसरे पार्ट पर छप जाए। अब देखिए टक्स लेंगे और नीचे का इस तरीके से आधे इंच का मार्जिन लेकर हमें टक्स लेना है। अब हम साइड का टक्स लेंगे, इसे जीरो पॉइंट पच्चीस यानी सवा इंच का मार्जिन लेकर हमें टक्स लेने हैं। सारे टक्स हमें सवा इंच का मार्जिन लेकर लेने हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा पफ आया है। अब हम बेल्ट लगाएंगे तो इस तरीके से रखना है और आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें सीधी सिलाई कर लेनी है। अब इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद बेल्ट की किनारी पर हम सीधी सिलाई कर लेंगे। इसी तरीके से दूसरे पार्ट को भी कर सिलकर हम तैयार कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसे कट कर लेते हैं। ये देखिए मैंने दोनों पार्ट तैयार कर। अब हम हुकाई की पट्टी लगाएंगे तो तीन इंच की पट्टी लेनी है, उसे नीचे की तरफ से रखना है और सीधी सिलाई कर लेनी है।
अब देखिए डेढ़ इंच की पट्टी लेंगे, उसे ऊपर की तरफ से रखेंगे और सीधी सिलाई करेंगे। इसी तरीके से दोनों हुकाई की पट्टी हम अटैच कर लेंगे। ये देखिए हुकाई की पट्टी हमने दोनों लगा ली है। अब हम गले को चेक करेंगे तो दोनों गले को मिलाएंगे इस तरीके से। एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेते हैं पहले, फिर इन दोनों पार्ट को इस तरीके से रखेंगे। अगर हमारा गला छोटा बड़ा हो रहा होगा तो उसे कट करके सेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब हम गले पे पट्टी लगाएंगे। देखिए दोनों गले पे हमारे बराबर हो चुके हैं। और एक पट्टी लेना है, उसे डबल फोल्ड करके ऊपर की तरफ से रखेंगे और एक पैर की सिलाई करेंगे। अब देखिए इस पट्टी को हम पूरा अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और सीधी सिलाई कर लेंगे। इसी तरीके से दूसरे गले पर भी हम पट्टी अटैच कर लेंगे। ये देखिए हमारा फ्रंट पार्ट कितनी फिनिशिंग से तैयार हुआ है। हम बैक पार्ट तैयार करेंगे। तो ये देखिए हमारा अस्तर है और ये हमारा ब्लाउज का कपड़ा है, उस पर गले की डिज़ाइन पहले से ही बनी हुई है। तो देखिए पहले हम यहाँ पे छोटा सा कट का निशान लगा लेते हैं और इसमें भी हम छोटे-छोटे बीच सेंटर में कट के निशान लगा लेंगे और इधर भी हम डिज़ाइन से डिज़ाइन को मिलाकर बीच में कट का निशान लगा लेंगे। अब देखिए हम अस्तर को इस तरीके से रखेंगे, इसके ऊपर हमें अस्तर को रखना है। ये देखिए इस तरीके से बीच सेंटर में हमें चेक कर लेना है। अब देखिए आधा इंच का मार्जिन लेकर हम नीचे की तरफ से सीधी सिलाई करेंगे। अब देखिए ऊपर कट को कट से मिलाकर इस तरीके से पिन लगा के अटैच कर लेंगे, जिससे हमें सिलने में कोई दिक्कत ना हो। अब देखिए इस तरीके पलटेंगे, जो हमारा गला बना हुआ है उस गले की बाजू में से ही हमें सिलाई करनी है। आप वीडियो में देख सकते हैं। ये देखिए हमारा गला बन चुका है। अब गले की सिलाई करी, उससे थोड़ी दूरी पर हमें कट कर लेना है। अब हम गले पे छोटे-छोटे कट कर लेंगे।
गले पर कट करना है। देखिए इस तरीके से हमारी सिलाई ना कटे, इसी तरीके से हमें कट करना है। अब इसे शोल्डर जॉइंट करेंगे हम। तो देखिए इस तरीके से हमें ओपन करना है। बीन सेंटर में हमें फ्रंट पार्ट को इस तरीके से रखेंगे, आप देख सकते हैं वीडियो में। और इसे अस्तर को इसके ऊपर इस तरीके से पलट लेंगे। ये देखिए, और इस पर हमें डबल सिलाई करनी है। देखिए मैं फिर से बताती हूँ आपको। तो देखिए इस तरीके से ओपन करना है अस्तर को, इसके बीच सेंटर में इस तरीके से हमें फ्रंट पार्ट को रख लेना है और इस पर डबल सिलाई कर लेनी है। अब इसे देखिए सीधा कर लेते हैं। देखिए कितनी फिनिशिंग से हमारा शोल्डर अटैच हुआ है, आप देख सकते हैं। अब इसे सीधा कर लेंगे हम। अब हम गले की किनारी पे सिलाई करेंगे। तो देखिए पहले यहाँ से शोल्डर से लेके जाना है और पूरे गले की किनारी पर हमें सिलाई कर लेनी है। नीचे की तरफ भी हम किनारी पे सीधी सिलाई कर लेंगे और अस्तर को कपड़े से अटैच कर लेंगे। अटैच करके एक्स्ट्रा कपड़े को हम कट कर लेंगे। ये देखिए बैक पार्ट हमारा तैयार हो चुका है। अब देखिए टक्स का निशान लगाएंगे। इस तरीके से फोल्ड करना है। यहाँ से हमें चार इंच पे निशान लगाना है। इसकी लंबाई साढ़े चार रखेंगे। दूसरी साइड भी सेम हमें करना है। यहाँ से चार इंच पे निशान लगाना है। इसकी लंबाई हम साढ़े चार इंच रखेंगे। आधा इंच का मार्जिन लेकर हमें टक्स लेना है। ये देखिए मैंने दोनों टक्स ले लिए हैं। अब देखिए हमारे दोनों शोल्डर अटैच हो चुके हैं कितनी फिनिशिंग से। अब हम दोनों स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। ये देखिए गला हमारा। अब दोनों स्लीव्स को अटैच करके और हम ब्लाउज को फिटिंग करके फाइनल लुक देखेंगे। ये देखिए हमारे ब्लाउज का फाइनल लुक। आई होप आपको सब समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you watching my video.